हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्या करेंगे, language development पढ़ेंगे। हमने इससे पहले क्या पढ़ लिया है, कॉग्निटिव development पढ़ लिया है, सोशल development पढ़ लिया है, ठीक है। और हमने क्या है, development का भी चैप्टर पढ़ लिया है। अब हम अब हम क्या पढ़ेंगे, language development पढ़ेंगे, ठीक है। देखेंगे हम, the most critical period of acquisition and development of language is early childhood, ठीक है। language development का जो क्रिटिकल पीरियड होता है, जब बच्चा क्या करता है, एक्विजिशन करता है, तो वो कौन सा पीरियड होता है, अर्ली चाइल्डहुड होता है। अर्ली चाइल्डहुड कब से कब तक होता है, दो साल से लेके तो छः साल तक, ठीक है, two year to six year. Language development begin start birth to till death. Language development का जो प्रोसेस होता है कब से कब तक होता है, बर्थ से लेके तो डेथ तक होते रहता है। ये प्रोसेस लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होता है। Language development is the most important tool of communication. Language हमारी क्या है, language is the most important tool. Language एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है हमारे कम्युनिकेशन के लिए। कम्युनिकेशन में कौन कौन होता है, एक होता है सेंडर और एक होता है रिसीवर, ठीक है। सेंडर में होता है टीचर क्लासरूम में, और रिसीवर होता है स्टूडेंट। अब हम देखेंगे कितने टाइप्स की लैंग्वेज होती है। एक होती है ओरल, जिसमें हम क्या कहते हैं, बोलकर बात करेंगे। एक होती है हमारी रिटन, जिसमें हम क्या करेंगे, लिखकर बात करेंगे। किसी से हमें बात करना है, जैसा कोई हमारे दूर है तो हम उसे कैसे बात करते हैं, चैटिंग के थ्रू बात करते हैं। वो कैसी हमारा कैसा कम्युनिकेशन होता है, वो वो रिटर्न लैंग्वेज होती है। <clears throat> बोलते हैं ना, हमें कुछ भी आप कहना है तो रिटर्न में लिख के दो। लॉ के अंदर ये बातें बहुत चलती। और एक लैंग्वेज होती है हमारी सिम्बॉलिक, ओके। सिम्बॉलिक मतलब ट्रैफिक सिग्नल पर, ट्रैफिक में जो सिग्नल होते हैं वो कैसी बात होती है हमारे लिए, सिम्बॉलिक होती है। अगर ग्रीन सिग्नल है तो क्या करना है, रुक जाना है। ऑरेंज सिग्नल हो गया तो हमें क्या करना है, स्पीड को कम करते हुए निकलना है। और अगर रेड सिग्नल हो गया तो हमें क्या करना है, रुक जाना है, ठीक है। अब हम देखेंगे language is a skill. Language क्या है, एक स्किल है। और लैंग्वेज की क्या है, sorry, language is a skill. Language के कितने होते हैं, टोटल फोर स्किल होते हैं, ठीक है। कौन से कौन से, एल एस आर डब्ल्यू, ठीक है। <clears throat> पहला होता है हमारा लिसनिंग, दूसरा होता है स्पीकिंग, तीसरा होता है रीडिंग और चौथा होता है राइटिंग। लिसनिंग में हम क्या करते हैं, सुनते हैं। स्पीकिंग में हम क्या कहते हैं, बोलते हैं। रीडिंग में रीड करते हैं और राइटिंग में राइटिंग करते हैं। लेकिन क्वेश्चन पूछता है कि ये चारों स्किल के अंदर, एल एस आर डब्ल्यू के अंदर सबसे ज़्यादा इजी कौन है, तो सबसे ज़्यादा स्किल कौन, इजी स्किल कौन सी है, लिसनिंग है। और सबसे ज़्यादा हार्ड कौन सी है, राइटिंग है, ठीक है। अब हम देखेंगे listening and reading are receptive skill. Listening और रीडिंग जो होती है वो कौन सी स्किल होती है, रिसेप्टिव स्किल होती है। ये बात याद रखना, ये पूछा जा पूछता है। और दूसरी बात क्या होती है, and writing and speaking are productive skill. Writing और स्पीकिंग हमारी कौन सी स्किल होती है, प्रोडक्टिव स्किल होती है। अब जो हमारी एल वन होती है, ये कौन सी लैंग्वेज होती है हमारी? एक्वायर्ड लैंग्वेज, यानी कि मदर टंग। जो लैंग्वेज को हम घर में ही बोलना सीख लेते हैं, स्कूल आने से पहले जो लैंग्वेज हम बोलते हैं, हमारे घर में जो लैंग्वेज बोली जाती है वो होती है मदर टंग, और वो हमारी कौन सी एल वन। ऐसे लैंग्वेज जो हम क्या करते हैं, एक्वायर करते हैं। लेकिन जो लैंग्वेज को हम सीखते हैं, लर्न करते हैं, वो होती है हमारी एल टू। एल टू क्या होती है? लर्निंग लैंग्वेज, जैसे कि कौन सी हमारी इंग्लिश है, फॉरेन लैंग्वेज में बहुत सारी जर्मनी, फ्रांस की जो लैंग्वेजेस है, तो ये सब कौन सी होती है? एल टू होती है। अब हम देखेंगे एन सी एफ क्या कहता है। According to N C F two thousand five, three language formula. India के अंदर जो हम एजुकेशन के अंदर क्या करते हैं, थ्री लैंग्वेज फार्मूले को यूज़ करते हैं। पहला एक चीज़ होती है मोनोलिंगुअल, यानी कि वन लैंग्वेज ओनली, जहाँ पर एक ही लैंग्वेज बोली जाएँगी। जो बंदा एक ही लैंग्वेज बोलेगा वो कैसा पर्सन है? मोनोलिंगुअल पर्सन है। जो बंदा दो लैंग्वेज बोल सकता उसे क्या कहते हैं? बाइलिंगुअल, टू लैंग्वेज ओनली, जो सिर्फ दो ही लैंग्वेज बोल सकता। लेकिन जो मल्टीलिंगुअल होता है वो क्या होता है? Multilingual is the ability of person to speak three और मोर डिफरेंट लैंग्वेज। ऐसा बंदा जो क्या कर सकता है, थ्री लैंग्वेज या उससे ज़्यादा बोलता है, तो वो क्या, वो क्या है? मल्टीलिंगुअल है। जैसा कि इंडिया के अंदर क्या होता है, इंग्लिश लैंग्वेज को यूज़ किया करते हैं, हिंदी को यूज़ करते हैं, उर्दू को, तो इसलिए क्या करते हैं, थ्री लैंग्वेज को जहाँ पर यूज़ होता है ज़्यादातर स्कूल के अंदर, तो इसलिए इससे क्या होता है, मल्टीलिंगुअल होता है। अब मल्टीलिंगुअलिज्म क्या है हम देख लेंगे। Multilingualism is an important part of Indian classroom due to the rich diversity of language found in India. Multilingualism क्या है, एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे इंडिया के क्लासरूम का। क्यों? क्योंकि हमारे पास कैसे है, जो क्लासरूम का एनवायरनमेंट है, जो क्लासरूम होती है वो कैसी होती है, डाइवर्स होती है, बहुत अलग अलग तरह के बच्चे यहाँ पर आते हैं पढ़ने को, ठीक है। और हमारे पास क्या है, diversity of, diversity of languages found in India. India के अंदर बहुत अलग अलग लैंग्वेजेस है, इसलिए हम क्या करते हैं, मोनोलिंगुअलिज्म को यूज़ करते हैं। <clears throat> अब और देखिए हम आगे, it is a set of resource. Multilingualism क्या है, एक रिसोर्स होता है हमारे लिए। और दूसरी बात क्या है, twenty two official languages in listed in the constitution of India. ठीक है, हमारे इंडिया के अंदर जो लैंग्वेजेस है वो कितने कितने टोटल ऑफिशियल लैंग्वेज है, ट्वेंटी टू ऑफिशियल लैंग्वेज है हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। इसके बाद हम देखेंगे कॉग्निटिविस्ट। कॉग्निटिविस्ट हमारे कौन है, जीन पियाजे है। जीन पियाजे क्या कहते हैं, जीन पियाजे टॉक्ड अबाउट लैंग्वेज। जीन पियाजे लैंग्वेज के बारे में बात करते हैं, वो कहते हैं कि language learning start विथ एडेप्टेशन जब बच्चा एनवायरनमेंट के अंदर एडेप्ट कर लेगा, खुद को एडेप्टेशन कर लेगा तो वो क्या करेगा? लैंग्वेज को बोलना सीख जाएगा, वो लैंग्वेज को लर्न करना स्टार्ट कर देगा। अब उन्होंने क्या कहते हैं? थॉट्स डिटरमाइन लैंग्वेज उन्होंने कहते हैं कि पहले बच्चा सोचना शुरू करता है थॉट डिटरमाइन लैंग्वेज पहले क्या होता है? थॉट उसका डेवलप होता है, उसके बाद क्या होता है वो? language development होता है। उन्होंने कहते हैं पहले बच्चा सोचेगा सोचेगा तो क्या करेगा? बोलेगा। और लैंग्वेज के अंदर उनका जो कंसेप्ट है वो है ईगोसेंट्रिक स्पीच बच्चा क्या करता है? खुद से बात करता है। दो साल से सात साल का जो बच्चा है वो खुद से ही बड़बड़ाते रहता है। तकिए से बात करेगा, बिस्तर से बात करेगा, उसकी खिलौने से बात करेगा। क्यों करता है? क्योंकि वो ईगोसेंट्रिक स्पीच उसके अंदर होता है। ठीक है? इसके बाद हम दूसरी चीज़ देखेंगे। इंटरेक्शनिस्ट इंटरेक्शनिस्ट हम किसे कहते हैं? ये हमारे लेव वाइगोत्स्की। अब लेव वाइगोत्स्की क्या कहते हैं? Lev Vygotsky talk about language acquired through social interaction. Vygotsky कहते हैं, अगर आप सोशल इंटरेक्शन करोगे तो आप लैंग्वेज को क्या कर लोगे? लर्न कर लोगे, आसानी से कर लोगे। बच्चा सोसाइटी में घुल मिल कर लैंग्वेज को क्या करता है? सीखता है। Okay emphasize the role of community as a strong support language language development. Vygotsky कहते हैं कि हमारी जो कम्युनिटी होती है, हमारी जो सोसाइटी होती है, ये क्या होती है? बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होता है language development के लिए। अब ये क्या कहते हैं? Thoughts and language both are independent. उन्हें कहते हैं कि थॉट का और लैंग्वेज का लेना देना कुछ नहीं है। थॉट और लैंग्वेज क्या है? इंडिपेंडेंट है। थॉट अपनी जगह डेवलप होगा, लैंग्वेज अपनी जगह डेवलप होगा, ठीक है। लेकिन वाइगोत्स्की क्या कहते हैं? थॉट्स डिटरमाइन लैंग्वेज। पहले बच्चा क्या करने का शुरू, सोचना शुरू करता है, उसके बाद बच्चा क्या करता है? बोलना स्टार्ट करता है। लेकिन वाइगोत्स्की क्या कहते हैं? नहीं नहीं, बच्चा पहले बच्चा सोच सोच सोचे या ना सोचे, लेकिन वो क्या लैंग्वेज बोलेगा, क्योंकि thoughts and language both are independent. ये क्वेश्चन अभी मैंने देखा था पेपर के अंदर, जो लास्ट में पेपर थे तो 2022 के। अब ये क्या कहते हैं? इनके अकॉर्डिंग लैंग्वेज के थ्री टाइप्स है, ठीक है। लेव वाइगोत्स्की क्या कहते हैं? लैंग्वेज का जो पहला पार्ट है वो है सोशल स्पीच, जो होता है बर्थ टू थ्री ईयर। दूसरा होता है प्राइवेट स्पीच, जिसमें बच्चा क्या, जिसकी एज कब से कब तक होती है? Three year to seven year, या फिर हम इसे four year to seven year भी कह सकते हैं। और एक होता है साइलेंट या फिर इनर स्पीच, तीसरे नंबर का, ये कब से स्टार्ट होता है? आफ्टर सेवन ईयर, ठीक है। अभी थ्री लैंग्वेज हम देखेंगे। जो सोशल स्पीच होता है, बच्चा इसमें क्या करता है? दूसरों से बात करता है, अपने घर वालों से, अपने फ्रेंड्स सबसे। लेकिन जो बच्चा प्राइवेट स्पीच करता है, ठीक है, इसमें क्या करता है? बच्चा खुद से बोल बोल कर बात करता है, ठीक है। और हमारा तीसरा है साइलेंट इनर स्पीच। इसमें बच्चा क्या करता है? मन ही मन में बात करता है। सात साल के बाद जो बच्चा बड़ा हो जाता है तो खुद ही के मन ही मन में कुछ भी सोचेगा, खुद से बात करेगा। हम भी क्या करते हैं? मन ही मन में खुद से बात करते रहते हैं।
लेकिन प्राइवेट स्पीच के ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन आता, कभी वो प्राइवेट स्पीच कहेगा। प्राइवेट स्पीच को क्या कहते हैं हम? सेल्फ डायरेक्शन भी कहते हैं या फिर सेल्फ रेगुलेशन भी कहते हैं, ठीक है। पेपर में अभी कुछ दो साल से सेल्फ रेगुलेशन पढ़ने को मिला, सेल्फ डायरेक्शन भी आया और प्राइवेट स्पीच भी ज़्यादातर पूछता है। अब हम देखेंगे इन्नेटिस्ट। अब हमारे इन्नेटिस्ट कौन है? Noam Chomsky discussed the inherited ability to acquire any language with the help of LED. Noam Chomsky बात करते हैं कि हम जो इंसान होता है उसके बाद जन्मजात से यानी कि पैदाइशी क्या होती है, उसके पास एक एबिलिटी होती है। और वो कौन सी एबिलिटी होती है जिससे वो क्या करता है, लैंग्वेज को एक्वायर कर लेता है, किसी भी लैंग्वेज को, with help of LED. LED क्या होता है? लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, ठीक है। लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस किसे कहते हैं हम? एलईडी को कहते हैं। और उन्हें एक कंसेप्ट की बात भी करते हैं यूनिवर्सल ग्रामर की। नॉम चॉम्स्की का जब भी नाम आएगा तो उन्होंने किसकी बात करते हैं? एलईडी यानी कि लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस। उन्होंने कहते हैं कि हमारा जो माइंड है, ठीक है, माइंड का जो लेफ्ट साइड है उसके अंदर हमारे पास, हमारे माइंड में क्या एक डिवाइस लगे हुआ है, वो वो डिवाइस का नाम है एलईडी। यानी कि एलईडी हमारे अंदर, हर इंसान के अंदर होता है, इसलिए हर लैंग्वेज को क्या कर सकता है, एक्वायर कर सकता है। अब हमारे माइंड के अंदर भी क्या होता है, हम एक सरफेस होता है, यानी कि जिसके अंदर हम कुछ भी बात सोचेंगे या बात लैंग्वेज बोलेंगे क्या होती है, एक विदाउट मीनिंग होती है और एक होती है डीप विथ मीनिंग। और हम एक बात करते हैं वो कैसी होती है, हमारी एक डीप मीनिंग में होती है, ठीक है। अब हम देखेंगे बी एफ स्किनर क्या कहते हैं। बी एफ स्किनर ने क्या किया है, एक बुक लिखी है जिसका नाम है वर्बल बिहेवियर, ठीक है। इसके बारे में इतना ही पूछता है।